हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप सीखेंगे Loan EMI Calculator बनाना स्पिन बटन का यूज़ करके। तो पहले देख लेते हैं इसका कैसा प्रीव्यू है, कैसे ये काम कर रहा है। तो जैसे हम यहाँ पर लिखते हैं लोन अमाउंट, यानी जैसे सात लाख रुपए लोन अमाउंट है तो यहाँ पर लिखेंगे उस अमाउंट को, और कितना परसेंट इंटरेस्ट है तो उसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे जैसे एटीन परसेंट है पर एनम, और कितने साल के लिए ईएमआई बनाएंगे तो उसके लिए हम यहाँ पर ऑटोमेटिकली यहाँ पर अप एंड डाउन करेंगे तो ये काम करता रहेगा। माना सेवन ईयर के लिए हमें इसे चेक करना है तो जो ईएमआई होगी वो fourteen thousand seven hundred twelve rupees और फोर्टी नाइन पैसे यहाँ पर आएगी। टोटल अमाउंट कितना पे करना है तो ये यहाँ पर आ रहा है, कितना इंटरेस्ट लगा हुआ है सात साल में तो ये इस प्रकार से शो करा रहा है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में बने रहिए, पूरी वीडियो को देखें ताकि आपको ये समझ आ जाए कि कैसे इसे बनाना है। इसके लिए हम सबसे पहले एक्सेल को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम ब्लैंक वर्कबुक पर क्लिक करेंगे और इस शीट को हमें थोड़ा जूम कर लेना है क्योंकि डाटा बहुत कम है इसमें, तो थोड़ा जूम कर लेते हैं। वन फिफ्टी तक जूम कर लेंगे। जूम करने के बाद हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करने के बाद पहले मर्ज एंड सेंटर कर लेंगे, तब लिखेंगे यहाँ से Loan EMI Calculator. इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे लोन अमाउंट और उसके बाद लिखेंगे यहाँ से रेट ऑफ इंटरेस्ट, फिर लिखेंगे यहाँ पर टाइम पीरियड कितना होगा और इसमें लिखेंगे हम इन ईयर क्योंकि हम समय दिखाएंगे साल में। इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे ईएमआई और एक स्पेस छोड़ देंगे, यानी एक सेल छोड़ने के बाद लिखेंगे total amount, total payable amount, फिर लिखेंगे टोटल पेएबल इंटरेस्ट। इसके बाद इसको थोड़ा डबल क्लिक करके बड़ा कर लेंगे और यहाँ से इसको भी थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे यहाँ तक। अब यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करने के बाद ये वन से लेके एट तक, और हम इसको कर लेंगे थोड़ा सा रो की हाइट को इंक्रीज़ कर लेंगे। कहाँ से? फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे, रो की हाइट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर फोर्टीन पॉइंट फोर है तो हम लगभग थर्टी या ट्वेंटी फाइव तक कर लेते हैं, तो ट्वेंटी फाइव करके ओके करेंगे। थोड़ा कम है और थोड़ा इंक्रीज़ कर लेते हैं तो फॉर्मेट से जाएंगे, यहाँ पर हम थर्टी कर लेंगे। थर्टी करने के बाद एक हमारी जो रो की हाइट है वो बढ़ जाएगी। इसके बाद क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करना है और यहाँ करेंगे हम ऑल बॉर्डर बोल्ड करेंगे। इसके बाद इसको यहाँ से ऊपर करना है तो सेलेक्ट करके यहाँ से हम करेंगे मिडल में, और बाकी ठीक है यहाँ से थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, इसका साइज़ यहाँ से थोड़ा और बढ़ा लेंगे और लिखेंगे यहाँ पर कितना लोन अमाउंट है, माने जैसे पाँच लाख रुपए लोन अमाउंट है और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है पर एनम, मतलब जैसे सिक्सटीन परसेंट है तो यहाँ से लगा देंगे परसेंटेज का सिंबल।
अब टाइम पीरियड जो है उसके लिए हम दिखाएंगे यहाँ पर स्पिन बटन, वो कि इसमें यूज़ करेंगे हम स्पिन बटन का। तो उसके लिए क्या करना है, मेरे एक्सेल में डेवलपर टैब ऑलरेडी इनेबल है। अगर आपके एक्सेल में डेवलपर टैब इनेबल नहीं है तो इसके लिए फाइल पर क्लिक करेंगे और ऑप्शन पर जाके यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर हम कस्टमाइज रिबन में क्लिक करेंगे और डेवलपर टैब में क्लिक करके इसे ओके कर लेंगे। लेकिन आपके में अगर एक्सेल पुराना वर्जन है तो इसके लिए क्या करेंगे, जनरल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ होगा, लेकिन मेरा नया वर्जन है इसके लिए यहाँ पर नहीं होकर कस्टमाइज रिबन में ये ऑप्शन है। तो ओके करेंगे। ओके करने के बाद हम जाएंगे डेवलपर टैब में और यहाँ से हम इंसर्ट करेंगे स्पिन बटन, यानी ये रहा स्पिन बटन। यहाँ से क्लिक करके इसको ड्रॉ कर लेंगे। इसके ऊपर ड्रॉ करने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद हम फॉर्मेट कंट्रोल पर क्लिक करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर करेंगे करंट वैल्यू वन, मिनिमम वैल्यू वन और मैक्सिमम वैल्यू ट्वेंटी करेंगे और सेल लिंक पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर ये सेल है इस पर क्लिक करके ओके कर देंगे। तो ओके करने से क्या होगा, ये वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। अब हमें चेक करना है कि Loan EMI कितनी बैठेगी, तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पर हम एक फॉर्मूला लगाएंगे। मैं इसे थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ इसे। तो यहाँ लगाएंगे फॉर्मूला बराबर पी एम टी ब्रैकेट शुरू करेंगे और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर जो शो करा रहा है इसके अकॉर्डिंग चलेंगे। तो रेट यहाँ दिखा रहा है तो पहले रेट पर क्लिक करेंगे। अब रेट जो है पर एनम है और हमें निकालना है मंथली ईएमआई, तो डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, कॉमा लगाएंगे। एन पर का मतलब है नंबर ऑफ पीरियड कितना है, यानी एक साल है, लेकिन एक साल में हमें दिखाने महीने, तो इंटू करेंगे ट्वेल्व लिख देंगे, कॉमा लगाएंगे। यहाँ पीवी का मतलब है प्रेजेंट वैल्यू यानी Loan वैल्यू, तो क्लिक करेंगे और ब्रैकेट बंद करके एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद हम देखेंगे यहाँ पर डॉलर का सिंबल आ चुका है इसमें और मैन ये वैल्यू जो है नेगेटिव है क्योंकि रेड कलर में शो करा रही है। तो यहाँ क्लिक करके डबल क्लिक करेंगे, पीएमटी के पहले हम माइनस लगाएंगे और एंटर कर देंगे। तो इसके बाद ये पॉजिटिव हो चुकी है। इसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे और होम में जाएंगे, यहाँ से हम कॉमा लगा देंगे। तो इससे क्या होगा, डॉलर का जो सिंबल है वो हट जाएगा। अब हमें टोटल पेबल अमाउंट चेक करना है कितना होगा। तो यहाँ से अगर हम इंक्रीज़ करते हैं ईयर्स को तो ये ऑटोमेटिकली जो ईएमआई है चेंज होती रहेगी अकॉर्डिंग टू टाइम। क्लिक करेंगे यहाँ पर और लगाएंगे हम बराबर, जो वैल्यू हमें पे करनी है हर हर महीने, तो इसके लिए यहाँ इस पर क्लिक करेंगे, इंटू कब तक पे करना है सिक्स ईयर्स के लिए, तो यहाँ पर करेंगे सिक्स ईयर पर क्लिक करेंगे, इंटू फिर हर महीने पे करनी है तो ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे, एंटर करेंगे। तो जो टोटल अमाउंट हमें पे करनी है छः साल में दस हज़ार आठ सौ पैंतालीस रुपये के अकॉर्डिंग, तो जो अमाउंट पेमेंट होगी यहाँ पर ये सात लाख अस्सी हज़ार नौ सौ छः रुपये होगी।
इसमें कितना इंटरेस्ट पे करना है तो उसके लिए हम बराबर लगाएंगे और टोटल अमाउंट पर क्लिक करेंगे, माइनस कर देंगे हम लोन अमाउंट को। एंटर करते ही जो इंटरेस्ट लगा हुआ है वो इस प्रकार से यहाँ आ जाएगा। हमें इन सेल्स को नहीं दिखाना है तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करने के बाद हमने ऑलरेडी ऑल बॉर्डर लगा रखा है, तो ऑल बॉर्डर लगाने के बाद क्या करेंगे, व्यू में जाएंगे और यहाँ से हम ग्रिड लाइन को अनचेक कर देंगे। तो बाकी की जो ग्रिड लाइन है वो यहाँ से हट जाएंगी और हमें हेडिंग को शो कराना है तो इसके लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करके हम बैकग्राउंड में कोई कलर कर देंगे और ऊपर कलर करने के लिए हम क्लिक करेंगे, वाइट कलर कर लेंगे।